ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई ये देखो पापा सारा दूद बरबाद कर रहे हैं इस से अच्छा तो किसी गरीग को पिजाई देते हैं कम जगां पेट तो भरता उसका पता नहीं अनविश्वास कब खत्म होगा लोगों का बेटा तो उन्हें पूजा करने दे तो आ एडुकेशन देने में इतना वीजी रहा कि शायद तुछे सलसकार देना इस भूल जा वेटा तुझे पता शिवलिंग होता क्या है नहीं पता ना कोई बात ने तेरे जैसे बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि शिवलिंग होता क्या है लोग अपने-पने हिसाब से इसका अलग अलग यार्थ निकाल लेते हैं, लेकिन असल में शिवलिंग, मा पारवती और शिव का सवरूक है, जो पूरी श्रिष्टी के निर्वाता हैं, और रही बात तेरे जल और दूद की, तुझे पता है कि शिवलिंग पे जल और दूद क्यों चलाया जाता है? ये भी नहीं धारन कर लिया, जिसकी वज़े से उनका कंट पूरा नीला पड़ गया, और उनके शरीर में बहुत जलन होने लगी, और उनकी इसी पीड़ा को समाप करने के लिए, देवी देटाओं ने भागवान शिवजी पर जल और दूद का अभिशेक किया, इसी लिए तो कहते हैं ब जल में दूद का अंश्भरी काफी होता है, और रही बाद तेरे दूद वेस्टेज की बेता, तो वेस्टेज तो लोग भी बहुत सारी करते हैं, वो महंगे महंगे रेश्टरण में जाते हैं, लेकिन खाना चोड़ के आ जाते हैं, आप लोग बड़े बनाते हो, केक लाते हो, खाने के लिए, लेकिन उसे मूँ पे मल देते हो अगर यही खाना और केक आप किसी गरीब को दे दो, तो उसका दो वक्त का पेट भर जाएगा दिटा मुझे एक बात बता, आज तो 25 साल का हो गया है, तुने आज तक कितनों को दूद और खाना खिलाया है बता बता, किसी को भी नहीं न, जब भगवान को जल चलाने या दूद चलाने की बारी आती है, तभी हमें वेस्टिज और समासेवा याद आती है बेटा मैं नहीं कहता कि मौडन मत बदो, लेकिन अपने संसकारों को हमेशा साब लेके चलू, मैं तो तुझे ये बात बताना भूल गया, लेकिन तू ये बात अपने बच्चे को बताना मत भूलना, समझा? हाँ पापा, चला आज के लिए बहुत है, उजा करने चले नमस्कार भाई साब, नमस्कार, आपने अपने बच्चे को बहुत अच्छे संसकार दी है, अरे, बहुत-बहुत धन्यवाद, बाई-बाई बिटा, अंकल, हर-हर महादेब, अरे, हर-हर महादेब, बिटा, हर-हर महादेब, माता-पिता की जिम्मेदारी बनती है कि वो बच्चों के साथ धर्म की शिक्षा जरूर बाटे